वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे उन दो टॉपिक्स की। कौन से दो टॉपिक्स की? वो टॉपिक्स जो पिछली क्लास में अपने छूट गए थे, रह गए थे, जिनका एक्सप्लेनेशन हमने नहीं किया था। कौन से टॉपिक्स हैं? देखिए, पहला टॉपिक है कि तनुकरण या डाइल्यूशन किसे कहते हैं, तनुकरण किसे कहते हैं। और दूसरा टॉपिक है कि जब हम तनुकरण करते हैं तो तनुकरण करते समय अम्ल को जल में मिलाते हैं, अम्ल को जल में मिलाते हैं। ये आप लोगों से पूछ रहा है प्रश्न कि अम्ल को जल में मिलाएं या फिर जल को अम्ल में मिलाएं। ठीक है, आप कहेंगे कि सर जल को अम्ल में मिलाएं, ठीक है, अम्ल को जल में नहीं मिलाएंगे, तो आपको एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा कि क्यों। यह बात आपको समझानी पड़ेगी और आपको यह बात आपने अगर समझा दी तो उसी समझाने के नंबर आपको मिलेंगे। बहुत बार एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछा जाता है, दो नंबर का भी हो सकता है और यह प्रश्न तीन नंबर का भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जा सकता है। इसलिए इन दोनों प्रश्नों को समझना जरूरी है क्योंकि दोनों प्रश्न, दोनों टॉपिक्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है बच्चा, तो शुरू करेंगे कि पहला है तनुकरण किसे कहेंगे, लेकिन सबसे पहले दूसरा शुरू करेंगे अपन, उसके बाद डेफिनेशन आपको तनुकरण की बताएंगे। चलो शुरू करते हैं। इस टॉपिक को समझने के लिए कि तनुकरण करते समय अम्ल को जल में मिलाते हैं या फिर जल को अम्ल में, एक क्रियाकलाप करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। कौन सा एक्सपेरिमेंट है भाई? हमने क्या किया है बच्चा, दो बीकर लिए हैं, यह बीकर ए है और यह बीकर है बी। ठीक है, दो आप समझ लीजिए आपके घर में दो गिलास हैं, उन गिलासों में एक गिलास कांच का गिलास लेना है क्योंकि एक गिलास में हम क्या करते हैं बच्चा, अम्ल लेते हैं, एसिड। ठीक है, और एसिड यहाँ एग्जाम्पल जो अपन ले रहे हैं वो सल्फ्यूरिक अम्ल का, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल किस प्रकार के हैं, ये सांद्र विलयन है, सांद्र, सांद्र H two S O four है और सांद्र ही एच एन ओ थ्री है। सांद्र H two S O four का मतलब सल्फ्यूरिक अम्ल और सांद्र H N O three, H N O three किसका फॉर्मूला है, नाइट्रिक अम्ल। ये दो एसिड हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड हैं, प्रबल अम्ल हैं। अब एक जो बीकर है उसमें तो हमने ये प्रबल अम्ल ले रखा है और दूसरे बीकर में क्या है बच्चा, पानी ले रखा है, जल। ठीक है, पूछना क्या चाह रहा है वो आप लोगों से, या मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूं कि अब अपने को क्या करना है बच्चा, इस एसिड का तनुकरण करना है। तनुकरण का मतलब इसका जो गाढ़ा विलयन है उस गाढ़े विलयन को पतला करना है। गाढ़े विलयन को क्या करना है बच्चा, पतला करना है। किसी सांद्र विलयन को तनु करने की जो प्रक्रिया है ना, उसको हम क्या कहते हैं, तनुकरण कहते हैं। लेकिन आप एग्जामिनेशन में ये डेफिनेशन नहीं लिखेंगे, ये डेफिनेशन जो है वो समझाने के लिए है। एग्जामिनेशन में क्या लिखेंगे वो अपन बाद में चर्चा करेंगे। पहले ये देखिए, एक बीकर में अम्ल है और दूसरे में जल। अब आप लोगों से ये पूछना चाहता है कि इस अम्ल का जो सॉल्यूशन है यहां पर इस अम्ल के सॉल्यूशन को करना क्या है, पतला करना है, तो क्या मिलाना पड़ेगा बच्चा, पानी मिलाना पड़ेगा। तो प्रश्न ये पूछना चाह रहा है कि भाई इस पानी को इसमें मिलाएं, अम्ल में मिलाएं ताकि अम्ल पतला हो जाए, या फिर इस अम्ल को किसमें मिलाएं बच्चा, पानी में मिलाएं। ठीक है, तो जो भी आंसर है मैं आपको इसका राइट आंसर बता देता हूं कि जब भी हम किसी प्रबल अम्ल का, सांद्र अम्ल का तनुकरण करें तो करना क्या है, इस अम्ल को किसको बच्चा, इस अम्ल को किसमें मिलाना पड़ेगा, इस अम्ल को मिलाना पड़ेगा बच्चा, इस जो अम्ल जो है इस अम्ल को हम किसमें मिलाएंगे, इस अम्ल को मिला देंगे किसमें भाई, इस अम्ल को मिलाएंगे यहां पर किसमें, पानी, पानी में मिलाएंगे। इस अम्ल को किसमें मिला देंगे, पानी में मिला देंगे। किसमें मिला देंगे, पानी में। और कैसे भाई, इस अम्ल को हम मिलाएंगे भाई बूंद बूंद करके, धीरे धीरे। इसमें ये एसिड डालेंगे ना, तो बूंद बूंद करके धीरे धीरे इसमें एसिड डालेंगे। ठीक है, साथ में क्या करेंगे बच्चा, इस बीकर को हम क्या करते रहेंगे, सेक करते रहेंगे, हिलाते रहेंगे। क्या करते रहेंगे, इस पानी को क्या करते रहेंगे, हिलाते हुए इस एसिड को बूंद बूंद करके पानी में मिलाएंगे। दो बात बताई मैंने कि क्या करेंगे, पहले बताना क्या है कि हम अम्ल का, अगर किसी सांद्र अम्ल का तनुकरण करें तो करेंगे क्या कि हम अम्ल को किसमें मिलाते हैं, अम्ल को मिलाते हैं बच्चा जल में मिलाएंगे। अम्ल को किसमें मिलाएंगे, अम्ल को जल में मिलाते हैं। किसमें मिलाते हैं, अम्ल को जल में मिलाते हैं, न कि जल में अम्ल को। और दूसरी बात क्या है, जल को लगातार हिलाते हुए, जल को लगातार हिलाते हुए, जल को लगातार हिलाते हुए, इस पानी को थोड़ा सा हाथ से आप हिलाते रहेंगे, जिससे ये अम्ल इसमें धीरे धीरे लगातार, जल को लगातार हिलाते हुए, बीकर में जो जल है बीकर को हिलाएंगे, जल हिलेगा, थोड़ा थोड़ा ये घुलेगा, बूंद बूंद करके अम्ल मिलाते हैं, बूंद बूंद करके अम्ल मिलाते हैं। तो ये तो आपका फर्स्ट जो पार्ट था आपके टॉपिक का, उसका आंसर हुआ है। क्या पार्ट था कि अम्ल को जल में मिलाएं या जल को अम्ल में मिलाएं। तो आप क्या कहेंगे, अम्ल को जल में मिलाते हैं, अम्ल को जल में मिलाते हैं। और कैसे मिलाते हैं, जल को लगातार हम हिलाते रहेंगे, किसी चम्मच की सहायता से भी हिला सकते हैं, ठीक है, और बूंद बूंद करके इसमें अम्ल डालते हैं। अब इसका एक्सप्लेनेशन आपको देना पड़ेगा भाई, क्यों, क्या पूछ रहा है, ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों हमारे को करना चाहिए। तो इसका आंसर है क्योंकि, आपको आंसर लिखना पड़ेगा, क्योंकि क्या लिखना पड़ेगा, क्योंकि नंबर एक, जल व अम्ल की अभिक्रिया, जल व अम्ल की अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी होती है। जल व अम्ल की अभिक्रिया किस प्रकार की होती है बच्चा? ऊष्माक्षेपी। किस प्रकार की होती है? ऊष्माक्षेपी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। किस किस की? वाटर और एसिड्स की। ठीक है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। ठीक है, इसलिए जिस पात्र में हम यह अभिक्रिया करवाएं, उस जिस पात्र में अभिक्रिया करवाते हैं वह पात्र क्या होता है बच्चा? गर्म हो जाता है। और गर्म होकर के ये टूट भी सकता है। अगर क्या करें, हम जल को सीधे पानी में, जल को किस में डाल देंगे? सीधे अम्ल में डाल देंगे तो, समझ गए बात को? इसलिए जल को सीधे अम्ल में नहीं डालेंगे, अम्ल को जल में बूंद बूंद करके डालेंगे, साथ में जल को हिलाते रहेंगे। ठीक है, जल व अम्ल की अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। ठीक, ठीक है, दूसरी बात क्या लिखेंगे? ठीक है, अतः जल को यदि अम्ल में डाला जाए, अम्ल में मिलाया जाए, जल को यदि अम्ल में मिलाया जाए, अगर जल को हम अम्ल में मिला देंगे ना तो ये पूरा जो एसिड है ना वो बाहर आ जाएगा एकदम से। ठीक है, तो जो पदार्थ है, जो अम्ल है, वो आस्फलित होकर बाहर आ सकता है। तो जो अम्ल है वह आस्फलित होकर, आस्फलित होकर किससे बाहर आ सकता है? पात्र से बाहर आ सकता है। वह आस्फलित होकर, ये शब्द ध्यान में रखना, आस्फलित होकर। ठीक है, आस्फलित होने, होने का मतलब है, जैसे मान लो कि अपन देसी भाषा में कह सकते हैं कि उफन कर, ठीक है ना, जैसे दूध बाहर निकलता है ना आस्फलित होकर, उफन कर बाहर आ जाता है। ठीक है, इसी प्रकार ये अम्ल जो है ना वो आस्फलित होकर पात्र के बाहर आ सकता है, होकर पात्र के बाहर आ सकता है। ठीक है, और अपने शरीर को क्या हो सकता है बच्चा? नुकसान हो सकता है, और हमें और अपने शरीर को नुकसान हो सकता है। और अपना शरीर नुकसान किस प्रकार का? अपना, अपना शरीर जो होता है जल सकता है, एसिड अगर अपने शरीर पे गिरेगा ना तो क्या होगा बच्चा, वह जल जल सकता है। एक और खास बात है कि जो कांच का पात्र जो है ना वह भी टूट सकता है, इतना गर्म हो जाता है, बहुत अधिक ऊष्माक्षेपी होती है। इसलिए अगर आपने पानी एकदम से उसमें सांद्र सल्फ्यूरिक में, जैसे दूध में अपन पानी डालते हैं ना, वैसा अगर पानी डाल दिया एसिड में तो एसिड बाहर एकदम से वह गर्म हो जाएगा और गर्म होकर के वह पात्र टूट जाएगा। टूटने के बाद खास तौर से वो बाहर भी निकल करके आता है। अगर आपने बाय the way एक हाथ में एसिड ले रखा हो, दूसरे हाथ में पानी ले रखा हो, पानी को एसिड में डाला तो एसिड एकदम से जैसे कोका कोला बाहर निकलती है ना, कोका कोला में भी क्या होती है बच्चा, एसिड होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस वो एक तरह से एसिड है, तो बाहर निकलती है ना, तो क्या होता है उसी प्रकार वो एसिड बाहर निकल जाएगी और आपका हाथ भी जल सकता है। तो दूसरी फोर्थ पॉइंट क्या है, कांच का पात्र भी टूट सकता है, कांच का पात्र भी टूट सकता है। इसलिए हमें क्या करना है बच्चा कि जल को अम्ल में नहीं मिलाना है, किसमें क्या करना है, अम्ल को जल में मिलाना है, बूंद बूंद करके मिलाना है, जल को हिलाते हुए मिलाना है। ठीक है बच्चा, अब हम बात करेंगे अगले टॉपिक की कि जल, जल को अम्ल में जब मिलाते हैं ना तो उसमें क्या होता है, जल को किसमें मिलाते हैं, अम्ल में मिलाते हैं। मिलाते हैं क्या? नहीं मिलाते हैं। अम्ल को किसमें मिलाते हैं, जल में मिलाते हैं। तो क्या होता है, उसका तनुकरण हो जाता है। तनुकरण का मतलब होता है कि प्रति एकांक जो आयतन होता है, तो प्रति एकांक आयतन में जो अम्ल जो होता है ना, उसके आयनों की संख्या में क्या हो जाती है, अम्ल या क्षारक की आयनों की सांद्रता में क्या हो जाती है बच्चा, कमी हो जाती है। ठीक है ना। तो अम्ल या क्षारक के, के आयनों की सांद्रता में प्रति एकांक आयतन में कमी होना क्या कहलाता है, तनुकरण कहलाता है। इस प्रकार की आप डेफिनेशन लिखेंगे तो दूसरा टॉपिक और आंसर उसका भी देख लीजिए। तनुकरण किसे कहते हैं, तनुकरण लिख दिया यहां पर, एकदम आप भी नोट्स बना लीजिए। तनुकरण लिखेंगे क्या, अम्ल या क्षारक, इसको इस प्रकार से लिखेंगे कि जब डेफिनेशन लिखनी है, इसको समझा तो मैंने दिया है, तो लिखेंगे कैसे कि जब जल में, कि जब जल में, जल में तो मिलाते हैं अम्ल या क्षारक, अम्ल मिला लो चाहे क्षारक मिला लो, दोनों अम जल में मिलाना है। जब जल में अम्ल या क्षारक मिलाते हैं, मिलाते हैं तो इनके प्रति एकांक आयतन में, तो इनके प्रति एकांक आयतन में, प्रति एकांक आयतन में किसकी संख्या में कमी हो जाती है? आयनों की संख्या में कमी हो जाती है। तो इनके प्रति एकांक आयतन में किसकी संख्या में? आयनों की संख्या में, आयनों की संख्या में कौन कौन से आयन बनते हैं इसमें? H plus व OH माइनस, H plus या OH माइनस आयनों, आयन जो बनते हैं तो आयनों की संख्या में क्या हो जाती है? प्रति एकांक आयतन में आयनों की संख्या में कमी हो जाती है। क्या हो जाती है बच्चा? कमी हो जाती है। इसे ही हम क्या कहते हैं? तनुकरण कहते हैं। इसे ही क्या कहते हैं बच्चा? इसे ही हम क्या कहते हैं? तनुकरण कहते हैं। तो ये डेफिनेशन है, तनुकरण कहते हैं। एकदम सही डेफिनेशन जो आप एग्जामिनेशन में लिख सकते हैं और एक नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं। बहुत बढ़िया प्रश्न पूछ लेते हैं कि तनुकरण किसे कहते हैं। एक बार वापस से रिपीट कर देते हैं कि जब अम्ल, जब जल में अम्ल या क्षारक मिलाते हैं, जब जल में अम्ल या क्षारक मिलाते हैं तो इनके आयनों की संख्या में प्रति एकांक आयतन में कमी हो जाती है। एकदम कंप्लीट डेफिनेशन है, इसमें कहीं कोई मिस्टेक नहीं है। आपको पूरा नंबर मिलेगा, एक नंबर जितने का ये प्रश्न पूछा जाएगा उतने नंबर आपको मिलेंगे। ठीक है बच्चा, तो दोनों टॉपिक्स आज की क्लास में हमने आपको बताए हैं। अगर क्लास अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें। Thank you, धन्यवाद।